दो तरह के डॉक्टर होते हैं एक डॉक्टर अंबेटकर जैसे और एक होते हैं डॉक्टर घंटा पहले आप Dr. घंटा के वारे में देखेंगे और मैं hand to hand आपको comparison करके बताता रहूंगा कि Dr. घंटा में और Dr. अंबेटकर जैसे लोगों में क्या अंतर है Dr. घंटा जो होगा वो Dr. अंबेटकर की तरह बहुत सारी डिग्रिया लेगा उसके नाम के आगे नाम के पीछे कैसारी डिग्रिया होंगी उसको डिग्री लेने की जिद्ध होती है मगर वो ये मानता है कि अगर उसने डिग्रिया ले ली हैं तो वो Dr. मेंटकर की तरह हो गया अब लोगों को उसका सम्मान करना चाहिए अब लोगों को उसकी बात माननी चाहिए अब लोगों के उसको उसकी दिसा पर, निर्देश पर, डिरेक्शन पर काम करना चाहिए उसको ग्यानी मानना चाहिए और जो उसने कह दिया वो आखरी सब्ध है उस पर कोई जिरह नहीं उसके कोई बहस नहीं क्योंकि आप उसके बराबर पड़े लिखे हैं नहीं और डॉक्टर अम्बेटकर में और उसमें कोई अंतर नहीं है उनके पास भी डिग्रियां थी और मेरे पास भी डिग्रियां थी और डॉक्टर अम्बेटकर ने कहा भी है कि सिक्षित बनो, देखो मैं सिक्षित बन गया, अब तुम मेरी बात मानो ये हैं डॉक्टर घंटा ये कभी नहीं देखते कि डॉक्टर अंबेट करने कभी अपनी डिक्रियों का जिक्र कहीं नहीं किया वो लगातार समाज में पढ़ाते रहते थे हर इस तरके आदमी को जो उनके घराया उसको भी और जिसके वो घरगे उसके भी जहां सभाव में बलाया वहाँ भी वो दिन रात लिखाई का काम करते रहते थे, समाज की किताबे लिखते रहते थे और मोर्चो पर भी डटे रहते थे और जहां कानून के हिसाब से संसद में भी डटे रहते थे तो उनका पूरा जीवन बहुत कमाल का जीवन रहा है मगर जो डॉक्टर घंटा है वो बात की चीज नहीं देखते वो कहते हैं कि नहीं हमें डिगरी ले ली है अब हमें आपने संबान करना है तो डॉक्टर घंटा क्या करता है एक तो वो अपनी ड्रेस को अलग तरह का पैनेगा कपड़ा क्यागा हमारी कुछ अलग पैचान होनी चाहिए तो वो अलग तरह की ड्रेस पैनेगा फिर उसके बाद में वो कहीं बैठाएगा तो बड़े अंदाज में बैठाएगा आपको पता चल जाएगा कि यह डॉक्टर घंटा है वो बार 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 कुछी बदलता रहेगा अगर आपने उसको मंच पे नहीं बैठाया तो वो नाराज होगा 100% नाराज नहीं भी होगा शोर नहीं करेगा अपनी डिगरी के वैसे तो वो आप से कहिना के खुननक खुनतस निकाल लेगा उसको आपने बलाना पड़ेगा उसका भाषण सुनना पड़ेगा अगर आपने उसका भाषण नहीं कराया तो वो आपका हमेसा किनी सत्रू हो जाएगा और भाषण में वो जो पेलेगा जो कहेगा वो आपने सुनना पड़ेगा जिलना पड़ेगा और जितना लंबा भाषण बोलेगा उतना ही आपने जिलना पड़ेगा और वो लंबा बोलेगा क्योंकि अगर वो लंबा भाषण नहीं बोलेगा तो उसकी डिग्रियां बेकार हैं फिर आप उसकी विदुता मानोगे नहीं और वो सब्दू भी ऐसे इस्तमाल करेगा जो आपके सर के उपर से जाएंगे चाहें आप भले उट-टके सारे जाते रहें उसे कोई फ्रक्रिक पर था और वो बार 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 जब बोलेगा तो दो सिंटेंस सामने बोलेगा चार बार वो मंच की तरफ दिखेगा मंच वाले लोगों से जवस्ती कहलवाएगा ठीक कहा है मैंने ठीक कहार उनको जवस्ती हाँ करना पड़ेगा सारा भाषण जितना भी है वो रात को त्यार करता है किताबों से ऐसे मोटे-मोटे अक्षर या तो याद करके आएगा और या फिर वो लिखके लाएगा कागश पे कि आपको 100 साल तक भी पल देने पड़ेंगे वो जब तक आप PSG नहीं करेंगे और उसे इस बास से कोई मतलब नहीं क्योंकि वो तो डॉक्टर घंटा है डॉक्टर अंबेटकर तो है नहीं अपनी विद्वता का सार्टिफिकेट आप से इस उक्रान हाया है ताकि आप उसे कहें कि आप कमाल का बोले जैसे कोई बहुत शायर होता है और वो ऐसी शायरी अर्वी में पढ़ता है बाकी सब लोग उसका मुझ देखते रहते हैं वावा भी करते हैं कहीं गलती से पूछ ले क्या बोला कहरा जी इन्होंने वावा किया मैंने भी कर दिया समझ में मुझे तो कुछ आया नहीं यही वो डाक्टर घंटा का कमाल है डाक्टर घंटा जितने भी घंटाओं से मिलेगा यानि एक अकिला डाक्टर घंटा नहीं है यह आपस में बजते रहते हैं यह कभी खटे नहीं होंगे यह इनकी पैचान है यह एक दूसरे की कम्या निकालते रहेंगे एक दूसरे की कप्ले फारते रहेंगे और एक दूसरे की जो बुद्धी है विद्वन्ता है उसको challenge करते रहेंगे और बड़े सयम तरीके से बड़े polite तरीके से बड़े academic भासा में बड़ी सहतिक भासा में तमीज से बोलेंगे और तमीज से गला कार देंगे आपको एहसास नहीं होगा कि इसने तमीज करते करते दूसरे वाले का कतना घंटा बजा दिया यह इनकी खाशचत होती है और यह कभी एक साथ नहीं बस थे यह एक साथ कभी बजनगे नहीं क्योंकि इनकी विद्वता आड़े आ जाती है वो जो बीच में लटता ना घंटा वो आड़े आ जाता है वो दिक्कत करता है दो ये डाक्टर घंटा की पैचान है एक डाक्टर घंटा बुझे मिले क्योंकि ये वीडियो बनाने का मेरा उद्देश से इसलिए है आप इनको पैचान ले और समझ ले वो डॉक्टर घंटा पाली में बड़े विद्वान हो गए उन्होंने पीएज़ड वगरा पाली में की त बहतर है कि आप बड़ों के हिसाब से वीडियो बनाएं जानकाई देने तो हमें भी जानकारी होगी और भी लोग बनाएंगे पाली सीखेंगे अच्छा होगा टॉक्टर घंटा ने का हम तो बहुत बिज़ी हैं जाओ आप काई में बिज़ी होएं कुई पाली क्लास तो चलने रहे जी यहां तो कोई पाली कि स्कुल खुले हुए नहीं आपका पढ़ाईगा सस्टरे सन्डले Thamay तो छुट्टी होगी हमको वहाँ व्यक्षान करने जाता है हमको वहाँ आख्यान करने जाता है हमको वहाँ लेक्षर है हमारा हमें वहाँ बुलाया है फरानी देश में हम जरा लिखने में व्यस्त है अभी तो हमें टाइम नहीं है तो मैंने का साब आप जो ये पढ़ा रहे हो उससे जो आम जनता है बावा साब की जनता है जो बावा साब ने काया है कि बुद्धन सरणुम गच्छा में सीखना है जो धम सीखना है जो उन्होंने भगवान बुद्धन का धम दिया है ये कब सीखेंगे जी हम इसे कौन सिखाएगा जी करने नी वो तो हमारी लेबल का है नहीं वो तो बहुत छोटा है बसाफ छोटा कौंसे गाए गाज आप तो अब थिप有點 हो गें पड़े होगे इनको इनका क्या होगा करने देखेंगे देखेंगे बात में देखेंगे और उनको माईक चाहिए और उनको मंच चाहिए और बहुत उचे जो भिकु बहुत जो लोक पढ़े लिखें उन में रहना चाहते हैं उन में नाम कमना चाहते हैं गाओं वालों से, नीचे वालों से, उनके लिए क्या लेना देना, क्यों वीडियो बना के आप टाइम खराब करेंगे, कौन पढ़ाएगा, आपने वो कहावत सुनी होगी न, कि जब आदमी पढ़ जाता है, तो कहता है, अपने घर वालों को अपने सगोग क्या कहता है, अरे कह के गए हैं, पूरी जीवन लगा दिया, स्कूल भी खोले, कॉलिज भी खोले, धम दिक्षा भी कराई, लोगों को इखटा भी किया, राजनीती भी समाली, क्या क्या काम नहीं उन्होंने किये हैं, तो तुम एक काम तो करो, कम से कम पढ़े हो, तो पढ़ाओ, तो तुम फ पिएजी तुमने कर ली है, तुम एजुकेशन ले ली, तो तुम निकल के आओने फिल्ड में, इन्हें कौन पढ़ाएगा इन्हें, इन्हें कोई अमरिका से, मासाच्वेट से, या उक्सपोर उन्स से, या क्या भूलते हैं, कोई फेले यूनिविस्टी से थोड़ी आने वाले प्लाने के लिए, इन्हें तो आप ही पढ़ाओगे, आपका धायत है, बावा साब ने का है, एजुकेट होना है, तो एजुकेट होना कैसे, कोई हवा में एजुकेट हो जाएगा, तुम आके करोगे एजुकेट, तो होगा, जब तुम आओगे नहीं, तो यह क्या ए नहीं ना तो तुम संग्ड़त हुए, तुम सारे घंटे एक साथ बजते, तो सामने वाले कामना फूट जाता, तुम अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग करके तुमने सोची ने बना रखी है, अलग-अलग-अलग तुम घंटे बजा रहे हो, तो घंटे काहा रहे है तो घंटी रह गए, तो घंटी की आवाज कौन सुनता है, घंटी तो बस्ती रहती है, बड़ी सुरूरी रहती है, बस्ती रहती है, उससे क्या नुक्सान है, घंटा बजेगा, सारे घंटे एक साथ बजेंगे, कान फोड़ेंगे, तब ही तो लोग कहेंगे घंटा बंद करो उसको, कुछ मिलने वाला है, कुछ तुम्हें जो चाहिए, वो ले ले लू, तो ये डॉक्टर घंटा है, ये डॉक्टर घंटा आपको हर्जी मिलें गे, इनको बारबार कहो आप, कि Mr. Dr. घंटा, आप जो कर रहे हो, उस से कुछ नहीं होने वाला, आप थोड़ा सा हमारा काम देखिए और एक बात ध्यान रहें जो डॉक्टर अंबेटकर जैसे मिलें आपको प्रोफिसर जो लगे हुए इस काम में जो बहुत महनत से लगे पड़े हैं और लोगों को पढ़ा रहे हैं उनको आप नमस्कार करें एक वाद जुके उनका धन्यवाद करें और अगर कहीं ड इनको एसास कराएं कि तुम डाक्टर घंटा हो तीनवाद नमस्कार करो कि हुए वो समझ जाेगा कि मैं हूं तो कुछ नहीं है तीनवाद नमस्कार कर रहा हैishes UP, टीनवाद करने का सिंबल बना लो ये डाक्टर घंटे ठीक हो जाएंगे आपका समाज ठीक हो तो पूरा भारत पढ़ जाता डॉक्टर घंटा की पहचान करने के लिए आपको एक बात खास दिहान देनी पड़ेगी कि अगर बातचीत करते हुए या माइक पर किसी मीटिंग में एनौंस करते समय अगर आपने उनकी डिग्रियों का बखान नहीं किया उनके नाम के साथ त अपनी विदुता दिखाने के निये बुद्धी विलास के लिए किताब लिखते हैं और किताब में अपने दुनिया भर के आइडियाज जो इंप्रेक्टिकल होते हैं यानि प्रेक्टिकल में नहीं आ सकते प्रेक्टिस नहीं हो सकती उनकी वहवार में नहीं आ सकते सारे का इसको किताब में डाली। रिक्वेस्ट करते हैं कि देखो हम कितने बुद्धिमान इस किताब को पढ़ना तब तुम्हें पता चलेगा। क्योंकि छोटी छोटी बात साथ इनको आती भी नहीं है। कि छीच खोज के कहीं से ढूंड के ऐसे सब्द जो कहीं बाहर की किताब में हो या किसी बाहर की आदमी ने रिशेच्च करके लाया हो या उसके मतलब के हो हमारे मतलब के हो या ना हो वही बोलेगा। वही बताएगा उन पर अड़ा रहेगा और बारवार आपको इस बात को कहेगा। तुम कौन हो? मैं डाक्टर घंटा हूँ, देखो मेरी कितनी सारी घंटियां हैं, कितनी सारी डिग्रियां हैं। यह बहुत ही नुक्सायन दाय की स्थिति है, क्योंकि कोई आदमी डॉक्टरेट करें, कोई फ्लॉपसर बनें, कोई पड़ा लिखा हो, कोई हो तो उसका काम है, कि जिस समुदाय से वो आया है, उस समुदाय के छोटे-छोटे बच्चों से लेके बढ़े तक को कैसे वो साम अपने टीचर्स भेजते थे, कि जाओ, और टीचर्स भी क्या थे, कि तुम्हें सर्फ एक टायम की रोटी लिएनी है, और रोटी लिने के बद तुम्हें कुछ नहीं लेना है, तुम्हें दो जोड़ी कपड़े मिलेंगे, वो भी कपड़े जम लेंगे, ज тобमारे फट आप सोचिये कि अगर ये घंटा रही होते तो कितनी बड़ी किरांती अब तक हो चुकी होती है। धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आग पी राइट फिरी हैं आप अपने फेस्बुक पे अपने पेज़ पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमि जी आपकी है धन्यवाद संधां शरन गच्छामे धामन शरन गच्छामे संधा शरन गच्छामे